दोस्तों, फ़िलहाल अगर देखा जाए तो हेलीकॉप्टरों के मामले में भारत काफ़ी हद तक मतलब करीबन 80 से 90 प्रतिशत तक आत्मनिर्भर हो चुका है। भारत में अब कई तरीके के हेलीकॉप्टरों का निर्माण होता है, चाहे वो एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर मतलब ध्रुव कैटेगरी के हेलीकॉप्टर हो, हल्के वज़न के हेलीकॉप्टर हो मतलब लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर, इवन हमला करने वाले Helicopter Prachand को भी भारत निर्माण कर चुका है। पर अभी भी भारत को हेलीकॉप्टरों के मामले में जो आत्मनिर्भरता अपनाना है, उसमें मध्यम वज़न के कैटेगरी के हेलीकॉप्टर के डेवलपमेंट और हेलीकॉप्टरों के इंजन के डेवलपमेंट एक महत्वपूर्ण कड़ी बना हुआ है। और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि हेलीकॉप्टरों के डेवलपमेंट को लेकर भारत में हाल ही में दो बड़े और महत्वपूर्ण डेवलपमेंट हुआ है, जिनमें से एक डेवलपमेंट जहां पे लाइट कॉम्बैट Helicopter Prachand को इन्फ्लुएंस करेगा तो वहीं पे दूसरा development advance light helicopter Dhruv, Rudra, light combat helicopter और लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर तीनों हेलीकॉप्टरों को ही इन्फ्लुएंस करेगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को इन दोनों अपडेटों के बारे में बताऊँगा और साथ में ये भी बताऊँगा कि किस तरीके से भारत जो थोड़ा बहुत हेलीकॉप्टरों के मामले में विदेश के ऊपर डिपेंडेंट है, उस डिपेंडेंसी को भी साल 2025 से संपूर्ण रूप से खत्म कर देगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों, इंडिजीनियस हेलीकॉप्टरों को लेकर जो दो सबसे बड़े और महत्वपूर्ण अपडेट है, उनमें सबसे पहला अपडेट लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर को लेके है। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि Hindustan Aeronautics Limited light combat हेलीकॉप्टरों के Strike Range को और बढ़ाने जा रहा है। मतलब अब लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर पहले के मुकाबले में अधिक रेंज तक टारगेट को निशाना बना सकेगा। पर इस कैपेबिलिटी के लिए लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टरों में तब्दीली नहीं, बल्कि लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टरों में इस्तेमाल होने वाले हथियारों में अपग्रेडेशन लाया जाएगा। रिपोर्ट के मुताबिक defence research and development organisation के द्वारा एक नया लॉन्ग रेंज के प्रिसीजन म्यूनिशन के ऊपर काम किया जा रहा है, जिसका इस्तेमाल आने वाले समय में लाइट कॉम्बैट Helicopter Prachand में स्टैंड ऑफ़ रेंज के लिए किया जाएगा। और इस तरीके के हथियार बेसिकली हेलीकॉप्टरों को लंबे दूरी तक टारगेटों को न्यूट्रलाइज करने में मदद करेगा। और बताया यह भी जा रहा है कि ये जो मिसाइल है या फिर कहे तो हथियार है, इसका रेंज 20 से 25 किलोमीटर या उससे अधिक होगा। हालाँकि अगर करंटली देखा जाए तो लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टरों में ये लॉन्ग रेंज के प्रिसीजन म्यूनिशनों को लगाने से पहले इनिशियल स्टेज में यहाँ पे air launch anti tank guided मिसाइलों को लगाया जाएगा। डीआरडीओ की तरफ़ से ऑलरेडी ऐसे हेलीकॉप्टरों के लिए एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलों का डेवलपमेंट किया जा चुका है, जिनमें डीआरडीओ की तरफ़ से stand off anti tank missile और हेलेना या फिर कहे तो Dhruvastra anti tank guided missile का डेवलपमेंट किया गया है, जिनमें stand off anti tank missile का रेंज करीबन 10 से 12 किलोमीटर है तो वहीं पे हेलेना या फिर कहे तो ध्रुवास्त्र का रेंज करीबन 5 से 8 किलोमीटर है। ऑलरेडी इन मिसाइलों का डेवलपमेंट ट्रायल को कंप्लीट किया जा चुका है और बताया जा रहा है कि जल्द ही इन हथियारों को एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर के वेपनाइज्ड वर्जन मतलब रुद्र और लाइट कॉम्बैट Helicopter Prachand में इंटीग्रेट किया जाएगा। हालाँकि दोस्तों, रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि Hindustan Aeronautics Limited की तरफ़ से stand off anti tank missile और ध्रुवास्त्र जैसे हथियारों को लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टरों से टेस्ट करने को लेकर भी तैयारी किया जा रहा है और संभावित इसके टेस्ट साल 2023 के मध्य से शुरू किया जाए। दोस्तों, फ़िलहाल डीआरडीओ की तरफ़ से लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर के ताकत को बढ़ाने के लिए जो लॉन्ग रेंज प्रिसीजन म्यूनिशनों के ऊपर काम किया जा रहा है, बेसिकली ये एग्जिस्टिंग किसी भी हथियारों के मुकाबले में तीन गुना के आसपास रेंज का है, जो कि हेलीकॉप्टरों के Strike Range को तो बढ़ाएगा ही, साथ में हेलीकॉप्टरों को और सिक्योर बनाएगा, क्योंकि इतने अधिक रेंज से हेलीकॉप्टर अगर मिसाइलों को दाग सकेगा तो हेलीकॉप्टर एक तरीके से ग्राउंड फायर के रिस्क से भी अपने आप को दूर रख सकेगा। दोस्तों, ये एक तरीके से भारत के हेलीकॉप्टरों के लिए जहाँ पे काफी बेहतरीन खबर है, तो वहीं पे दूसरी तरफ ये दुश्मन के लिए एक चिंताजनक खबर है, क्योंकि ऑलरेडी ये जो लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर है ये ताकतवर तरीन और बेहतरीन हेलीकॉप्टर और हाई ऑल्टीट्यूड में जाके जहाँ पे काम करने का क्षमता रखता है, तो वहीं पे अगर इसके प्रिसीजन Strike Range को बढ़ाया जाता है तो ऑब्वियसली ये हेलीकॉप्टरों में चार चांद ला देगा। हालांकि इसके अलावा हेलीकॉप्टरों के एयर टू एयर कैपेबिलिटी को भी मजबूत करने के लिए डीआरडीओ की तरफ से काम किया जा रहा है। और दोस्तों, हाल ही में आप लोग सुने होंगे कि डीआरडीओ की तरफ से very short range air defence सिस्टमों का टेस्ट किया गया है। इन सिस्टमों का इस्तेमाल करके जहां पे एक तरफ मैन पोर्टेबल एयर डिफेंस सिस्टमों का डेवलपमेंट किया जाएगा, तो वहीं पे खबर यह भी है कि इन सिस्टमों का ही इस्तेमाल करके एक एयर टू एयर मिसाइलों को भी निर्माण किया जा सकता है जो प्रचंड हेलीकॉप्टरों में इस्तेमाल हो सकेगा। इस तरीके के एयर टू एयर मिसाइल जहां पे प्रचंड हेलीकॉप्टर में इस्तेमाल होने वाले मिस्ट्रल श्रेणी के मिसाइलों को रिप्लेस कर सकेगा, तो वहीं पे इंडिजनाइजेशन को मजबूत करने के साथ साथ प्रचंड हेलीकॉप्टरों के air to air combat capability को बढ़ाना और एक तरीके से हवाई खतरे को न्यूट्रलाइज करने का क्षमता को भी बढ़ाने का काम करेगा। कुल मिलाकर दोस्तों, प्रचंड हेलीकॉप्टरों को इंडिजीनियस तरीके से और मजबूत करने के लिए डीआरडीओ के द्वारा जो काम किया जा रहा है, ये आने वाले समय में भारत के दुश्मन देशों के मन में जहां पे डर लाएगा, तो वहीं पे इन हेलीकॉप्टरों की चाहत को भी अन्य देशों के अंदर बढ़ाएगा। अब दोस्तों चलिए वीडियो का आखिरी हिस्से के बारे में जानते हैं, मतलब हेलीकॉप्टरों को लेकर भारत में जो डेवलपमेंट हो रहा है उसके दूसरे हिस्से के बारे में। बेसिकली दोस्तों, ये जो दूसरा डेवलपमेंट है ये हेलीकॉप्टरों को लेके भारत के जो थोड़ा बहुत विदेशों के ऊपर डिपेंडेंसी है उसे संपूर्ण रूप से समाप्त करने को लेके है। आप सबको पता ही होगा कि हेलीकॉप्टरों के मामले में भारत एक तरीके से आत्मनिर्भर हो चुका है। भारत के अंदर अब कई तरीके के हेलीकॉप्टरों के डेवलपमेंट हो चुका है और इन हेलीकॉप्टरों को मैन्युफैक्चर करके बेड़े में शामिल करने का तैयारी किया जा रहा है। हेलीकॉप्टरों में जहां पे भारत को सबसे पहले आत्मनिर्भरता एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर के द्वारा आया, तो वहीं पे इसके बाद light combat helicopter Prachand और लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टरों का निर्माण किया गया। पर दोस्तों देखा जाए तो इन हेलीकॉप्टरों में बड़े मात्रा में इंडिजीनियस कंपोनेंटों का इस्तेमाल करने के बावजूद थोड़ा बहुत ऐसे पार्ट्स अभी भी बाकी है जो भारत विदेशों से हासिल करता है, और ऐसे पार्टों में सबसे महत्वपूर्ण या फिर कहे तो सबसे बड़ा पार्ट है हेलीकॉप्टरों का इंजन। बेसिकली दोस्तों इन हेलीकॉप्टरों में फ्रेंच कंपनी सैफरन के साथ भारत के द्वारा ज्वाइंटली बनाया हुआ शक्ति इंजनों का इस्तेमाल होता है, जो असल में टर्बोमेका इंजन के ही एक भारतीय वर्जन है। और दोस्तों अब इन डिपेंडेंसी को भी भारत की तरफ से संपूर्ण रूप से खत्म करने का तैयारी किया गया है, क्योंकि बताया जा रहा है कि भारत जो अपने खुद के हेलीकॉप्टरों के इंजनों का डेवलपमेंट कर रहा है, इसका सर्टिफिकेशन साल 2025 तक हो जाएगा। मतलब साल 2025 के बाद इसका इस्तेमाल भारत के हेलीकॉप्टरों में होना संभव हो जाएगा। दोस्तों Hindustan Aeronautics Limited की तरफ से HTSE 1200 के नाम से एक हेलीकॉप्टर के इंजन का डेवलपमेंट किया जा रहा है, जो बेसिकली हिंदुस्तान टर्बोशाफ्ट इंजन 1200 है। और दोस्तों ये जो इंजन है ये असल में 1200 हॉर्स पावर जनरेट कर सकता है। पिछले साल इन इंजनों के high altitude cold weather test को लद्दाख में अंजाम दिया गया था और अब बताया जा रहा है कि ये जो हेलीकॉप्टर के इंजन है ये ट्रायल के लिए तैयार है और साल 2025 तक इन इंजनों के सर्टिफिकेशन को संपूर्ण करने को लेकर अभी से ही तैयारी किया जा रहा है। दोस्तों HTSE 1200 असल में एक ऐसा इंजन है जो तीन टन से लेके छह टन के कैटेगरी के हेलीकॉप्टरों में इस्तेमाल हो सकेगा। भारत के द्वारा डेवलप किया हुआ लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर को अगर देखा जाए तो ये 3.1 टन कैटेगरी का जहाँ पे हेलीकॉप्टर है तो वहीं पे एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर ध्रुव और लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर असल में 5.8 टन कैटेगरी का हेलीकॉप्टर है। मतलब सिंगल इंजन के लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर हो या फिर दो इंजन वाले एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर और लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर दोनों में ही H T S C twelve hundred series के इन इंजनों का इस्तेमाल किया जा सकेगा। वहीं पे दोस्तों अगर भविष्य के हेलीकॉप्टर I M R H मतलब Indian multi-role helicopter को देखा जाए तो फ़िलहाल ये जो हेलीकॉप्टर है इसे तेरह टन कैटेगरी के हेलीकॉप्टर के रूप में डेवलप किया जा रहा है और इसमें दो दो हज़ार किलोवाट के इंजन का इस्तेमाल होना है। मतलब इस तरीके के हेलीकॉप्टरों में H T S C twelve hundred का इस्तेमाल फ़िलहाल नहीं हो सकता। दोस्तों इन तीनों टाइप के हेलीकॉप्टरों को ही अगर देखा जाए तो तीनों में ही Hindustan Aeronautics Limited टर्बोमेका शक्ति इंजनों का इस्तेमाल हो रहा है, जो बेसिकली Hindustan Aeronautics Limited और फ्रांस के कंपनी सैफ्रॉन के द्वारा ज्वाइंटली बनाया हुआ इंजन है। लेकिन दोस्तों इन इंजनों को लेके कुछ मामलों में अभी भी Hindustan Aeronautics Limited को सैफ्रॉन कंपनी के ऊपर थोड़ा बहुत डिपेंड रहना पड़ता है। H T S C twelve hundred series के अगर इंजन को देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक इन इंजनों के डेवलपमेंट का काम Hindustan Aeronautics Limited के इंजीनियरिंग डिवीज़न जो कि कोरापुट में है, उसके द्वारा किया गया है, जबकि इसमें मदद डिफेंस मेट्रोलॉजिकल रिसर्च लेबोरेटरी के तरफ़ से किया गया है। और इन इंजनों के डेवलपमेंट का असल मकसद फ्रांस के सैफ्रॉन कंपनी के ऊपर से डिपेंडेंसी को संपूर्ण रूप से खत्म करना और भारत के इन हेलीकॉप्टरों में जो टर्बोमेका शक्ति इंजनों का इस्तेमाल हो रहा है, उसे रिप्लेस करते हुए अपने स्वदेशी इंजनों का इस्तेमाल करना। दोस्तों H T S C twelve hundred series के इंजन के अगर डेवलपमेंट को देखा जाए तो फरवरी 12 2018 के दिन पहली बार इन इंजनों का टेस्ट हुआ था, जब इन इंजनों के द्वारा करीबन 78 परसेंट आरपीएम को अचीव किया गया था। जबकि रिपोर्ट के मुताबिक साल 2020-21 के दरमियान जब इन इंजनों का टेस्ट हुआ, तब इंजनों के द्वारा 100 परसेंट स्पीड रन और कोर के 100 परसेंट क्षमता को अचीव किया गया था। अब तक रिपोर्ट के मुताबिक इन इंजनों का करीबन 250 टेस्ट को अंजाम दिया जा चुका है, जिनमें सी लेवल टेस्ट से शुरू करके हाई ऑल्टीट्यूड और कोल्ड वेदर टेस्ट तक शामिल है। रिपोर्ट के मुताबिक साल 2021 से Hindustan Aeronautics Limited की तरफ़ से इसके लिमिटेड सीरीज़ प्रोडक्शन का भी शुरुआत कर दिया गया और अब तक पाँच ऐसे यूनिट का निर्माण किया गया है जो आने वाले कुछ सालों के अंदर कई सारे टेस्ट से गुजारा जाएगा। दोस्तों, इंजनों के अगर कैरेक्टर को देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक ये जो इंजन है इसका लंबाई करीबन 51.18 इंच मतलब करीब करीब 1.3 मीटर के आसपास है। इसका डायमीटर के बारे में कोई जानकारी नहीं दिया गया है, लेकिन इसके जो ड्राई वेट है वो करीबन 235 किलोग्राम है। इंजन के परफॉर्मेंस को लेकर बताया जाता है कि ये मैक्सिमम 1600 हॉर्स पावर या फिर कहे तो 1200 किलोवाट पावर जनरेट करने का क्षमता रखता है। हालाँकि दोस्तों, इन इंजनों के डेवलपमेंट के साथ साथ तीन तरीके के अलग अलग हेलीकॉप्टरों के इंजन के मामले में भारत जहाँ पे संपूर्ण रूप से आत्मनिर्भर हो जाएगा तो वहीं पे अभी भी एक हेलीकॉप्टर है जिसका फ़िलहाल डेवलपमेंट का काम चल रहा है, उसके इंजन को लेकर भारत को आत्मनिर्भर होना बाकी है। और दोस्तों, ये हेलीकॉप्टर है Indian multi-role helicopter या फिर कहे तो I M R H.
बेसिकली इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टरों को रिप्लेस करने के लिए तेरह टन कैटेगरी के मध्यम वज़न वाले एक हेलीकॉप्टर का डेवलपमेंट किया जा रहा है, जबकि इन्हीं हेलीकॉप्टरों के बेस पे नेवी के लिए भी एक नेवल multi-role हेलीकॉप्टर का डेवलपमेंट किया जाना है। तेरह ton maximum take off weight category के इन हेलीकॉप्टरों में जहां पे 2000 किलोवाट या फिर कहे तो 2800 हॉर्स पावर वाले इंजनों का इस्तेमाल किया जाना है, तो वहीं पे दोस्तों यहाँ पे टोटल दो इंजन का इस्तेमाल होगा। अब इन इंजनों के डेवलपमेंट को लेकर बताया जा रहा है कि Hindustan Aeronautics Limited और सैफरन के बीच में ऑलरेडी एक ज्वाइंट वेंचर हो चुका है। रिपोर्ट के मुताबिक 8 जुलाई 2022 के दिन सैफरन और Hindustan Aeronautics Limited के बीच में ज्वाइंट वेंचर को लेकर एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के ऊपर हस्ताक्षर हुआ है, जो संपूर्ण रूप से इन हेलीकॉप्टरों के इंजनों के डेवलपमेंट, प्रोडक्शन, सेल और सपोर्ट को लेके है और बताया जा रहा है कि ये असल में स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मोड में होगा। पर दोस्तों अब तक किस तरीके के इंजन का डेवलपमेंट होगा, मतलब इंजन कैसे क्षमता वाला होगा और इसमें भारत का हिस्सा कितना रहेगा और सैफरन किस तरीके से इंजनों को लेकर भारत के साथ काम करेगा, इसका कोई डिटेल नहीं आया है, लेकिन माना जा रहा है कि जल्दी इसका डिटेल भी आ जाएगा। और दोस्तों जिस तरीके से HTSE 1200 इंजनों का डेवलपमेंट किया गया है, इससे अंदाजा लग रहा है कि आने वाले समय में इसके अधिक थ्रस्ट वाले या फिर कहे तो अधिक क्षमता वाले इंजनों का भी डेवलपमेंट भारत इसी तरीके से कर लेगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।